गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम Hindi सेकंड में लेसन सिक्स बताने जा रहे हैं, जिसका शीर्षक है कारक। आइए जानते हैं कारक कहते किसको है। कारक की परिभाषा, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध क्रिया के साथ जाना जाता है उसे कारक कहते हैं। उदाहरण के तौर पर पुत्र ने कहा, पिता ने पुत्र को पीटा, मेरे पुत्र का मित्र मोहन है। इन तीनों उदाहरण में पुत्र पिता सर्वनाम है, जबकि कहा पीटा क्रिया है। तो इससे स्पष्ट होता है कि पुत्र ने पुत्र का कई रूपों में प्रयोग किया गया है, जिसमें ने, का, से, में आदि चिन्हों का प्रयोग किया गया है, जो कारक का चिन्ह है। अब जानते हैं बच्चों कारक के भेद के बारे में। तो कारक के आठ भेद होते हैं। पहला कर्ता कारक, दूसरा कर्म कारक, तीसरा करण कारक, चौथा संप्रदान कारक, पांचवा अपादान कारक, छठा संबंध कारक, सातवां अधिकरण कारक, आठवां संबोधन कारक। कारक के चिन्ह, कारक के चिन्हों के निम्नलिखित हैं। पहला कर्ता कारक का चिन्ह है ने, दूसरा कर्म कारक के चिन्ह को, करण कारक का चिन्ह है से साथ, संप्रदान कारक का चिन्ह को के लिए, अपादान कारक के चिन्ह से अलग, संबंध कारक का चिन्ह का के की, अधिकरण कारक का चिन्ह में पर, संबोधन कारक के चिन्ह हे अरे। अब आते हैं बच्चों कारक की परिभाषा के बारे में जानेंगे। कारक की भेदों के परिभाषा के नाम है। काम करने वाले को कर्ता कारक कहते हैं। कारकों की भेद की परिभाषा, कर्ता कारक काम करने वाले को कर्ता कारक कहते हैं। उदाहरण के तौर पर मोहन स्कूल जाता है, राम ने खाना खाया। इस वाक्य में राम और मोहन कर्ता कारक है, क्योंकि खाना खाने का काम राम करता है और जाने का काम मोहन करता है। अब चलते हैं बच्चों दूसरे पेज में।
कर्म कारक की परिभाषा, क्रिया के कर्म को प्रकट करने वाले शब्द को कर्म कारक कहते हैं। उदाहरण के तौर पर, राम ने श्याम को पीटा। इस उदाहरण में क्रिया का कर्म यानी पीटने का काम श्याम के साथ हो रहा है, इसलिए को शब्द कर्म कारक है। राम ने रावण को मारा, यहाँ मारने का काम रावण के साथ हो रहा है। तीसरा, करण कारक की परिभाषा, कर्ता जिस साधन से क्रिया करता है उसे करण कारक कहते हैं। उदाहरण के तौर पर, राम कलम से लिखता है। इस उदाहरण में लिखने का काम कलम से हो रहा है, इसलिए कलम करण कारक है। सांप को लाठी से मारा, इस वाक्य में मोहन का काम लाठी से मारने का काम लाठी से हो रहा है। चौथा, संप्रदान कारक की परिभाषा, जिसके लिए क्रिया की जाए उसे प्रकट करने वाले शब्द को संप्रदान कारक कहते हैं। उदाहरण के तौर पर, सेठ गरीबों को खाना देता है। इस उदाहरण में सेठ के द्वारा क्रिया देने का गरीबों को हो रहा है, इसलिए गरीब शब्द संप्रदान कारक है। पांचवा, अपादान कारक की परिभाषा, संज्ञा अथवा सर्वनाम का वह शब्द जिससे अलग होना पाया जाए उसे अपादान कारक कहते हैं। उदाहरण के तौर पर, मोहन छत से गिरता है। इस उदाहरण में गिरने की क्रिया छत से हो रही है, इसलिए छत अपादान कारक है, जबकि मोहन संज्ञा है। छठवां, संबंध कारक की परिभाषा, जिस शब्द से संज्ञा या सर्वनाम का संबंध दूसरे शब्दों से जाना जाए उसे संबंध कारक कहते हैं। उदाहरण के तौर पर, यह मोहन का घर है। इस उदाहरण में मोहन का संबंध घर से है, इसलिए घर संबंध कारक है, जिसमें मोहन संज्ञा है, संबंध घर से है। सातवां, अधिकरण कारक की परिभाषा, जिससे क्रिया के आधार का बोध हो उसे अधिकरण कारक कहते हैं। जैसे पुस्तक मेज पर रखी है। इस उदाहरण में पुस्तक रखने अथवा क्रिया का आधार मेज से है, इसलिए मेज पर अधिकरण कारक है।
आठवां, संबोधन कारक की परिभाषा। संज्ञा या सर्वनाम का वह शब्द जिससे किसी को पुकारने का बोध हो, उसे संबोधन कारक कहते हैं। उदाहरण के तौर पर, हे ईश्वर, अरे मोहन, इस उदाहरण में पुकारने का बोध हे और अरे से हो रहा है, इसलिए हे अरे संबोधन कारक है। तो बच्चों, उम्मीद है आपको कारक समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।